हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे कॉन्सेप्ट और Business के बारे में। क्या होता है Business? Business is an activity in which different person exchange something of value, whether goods and services, for mutual gain and profit. Business में होता क्या है कि या तो हम कोई गुड्स को एक्सचेंज करते हैं एक पर्सन से दूसरे पर्सन से, या फिर कोई वैल्यूज़ को एक्सचेंज करते हैं। मतलब आपने किसी को गुड्स दिया या फिर आपने किसी को सर्विस दिया। जैसे एग्जांपल लेते हैं, आपने किसी को एक बिस्किट सेल किया तो वो गुड्स हो गया। सर्विस में क्या हुआ, आपने किसी टीचर से पढ़ाई की और उसके बदले में आपने उसको फ़ीस दिया, तो वो आपका सर्विस हो गया। या फिर आप किसी होटल में गए, आप वहाँ पे दो दिन तीन दिन आपने स्टे किया, तो आपने उसके सर्विसेज को एक्सेप्ट किया और उसके बदले में आपने उसको पैसा दिया। तो Business होता क्या है, यहाँ पे हम म्यूचुअल गेन और प्रॉफिट के लिए काम करते हैं। जब आप किसी को कोई भी चीज़ देते हैं तो उसका तो फ़ायदा होता ही है। जैसे आपने किसी को बिस्किट सेल किया तो उसका फ़ायदा हुआ कि उसको बिस्किट मिल गया, और साथ ही साथ आपका क्या फ़ायदा होता है कि आपको इसमें कुछ प्रॉफिट मिल जाता है। ठीक है, तो Business में हमेशा ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं कि म्यूचुअल गेन और प्रॉफिट होता है, इसी को हम Business कहते हैं। It is an organise और systematic activities involving the satisfaction of human want. यहाँ पे क्या है कि अब ये जो Business होता है वो एक सिस्टमेटिक एक्टिविटी होता है जहाँ पे हम लोग ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई करते हैं। क्योंकि आप कोई भी प्रोडक्ट मार्केट से ख़रीदते हो, आप तभी ख़रीदते हो क्योंकि आपको सेटिस्फाई होना होता है। ठीक है, वो प्रोडक्ट लेके आपको यूज़ करना होता है तो आपको वो प्रोडक्ट अच्छा लगता है, इसीलिए आप उस प्रोडक्ट को ख़रीदते हो। तो Business कहीं ना कहीं ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई भी करता है। Business involves regular and recurring purchase and the sale of goods and services which the purpose of earning profit through the satisfaction of human needs. अब यहाँ पे क्या बता रहा है कि जो Business है उसमें रेगुलर और रिकरिंग परचेज होना चाहिए। रेगुलर और रिकरिंग परचेज का मतलब क्या हुआ कि परचेज और सेल का जो काम होता है वो हमेशा होना चाहिए। जैसे आपने कोई अपना पुराना स्मार्टफोन आपने किसी अपने फ्रेंड को या फिर किसी को भी सेल कर दिया तो वो Business नहीं हुआ। लेकिन अगर आप डेली आप किसी से पुराना फ़ोन ख़रीद रहे हैं और उसको बेच रहे हैं, ठीक है, तो मतलब वो काम जब आप एक प्रोसेस में मतलब आप बार बार उसको करते हैं तभी वो Business के पॉइंट में आएगा। ठीक है, ऐसे किसी आप साल भर में एक फ़ोन बेच रहे हैं, दो फ़ोन बेच रहे हैं तो वो Business में नहीं आएगा। वो तो केवल ये मान लिया जाएगा कि आपने अपने पर्सनल यूज़ के लिए लिया था, फिर आपने सेकेंड हैंड उसको सेल कर दिया। लेकिन अगर इसी चीज़ को आप डेली कर रहे हैं, ठीक है, हफ्ते में दस बार पंद्रह बार कर रहे हैं, तो वो आपका वो Business हो जाएगा। तो कोई भी सेलिंग परचेजिंग अगर आप रोज़ करते हैं तो फिर वो आपका Business हम उसको बोल सकते हैं।
अब आते हैं करेक्टरिस्टिक्स Of Business. क्या करेक्टरिस्टिक्स होते हैं Business के? तो पहला है creation of utility. Business makes goods more useful to satisfy human wants. It add time, place, forms and possession utility to the various types of goods. यहाँ क्या बता रहा है, Business जो होता है ये यूटिलिटी क्रिएट करता है, मतलब सामने वाले को सेटिस्फाई करता है, यूटिलिटी क्रिएट करता है। उसको लगता है कि हाँ अगर मैं हंड्रेड रुपीज़ पे कर रहा हूँ तो उसके बदले में मुझे हंड्रेड रुपीज़ का गुड्स भी मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो यूटिलिटी होता है इसी वजह से लोग गुड्स को ख़रीदते हैं। ऐसे गुड्स जिसमें हमको ज़्यादा यूटिलिटी मिलता है, यूटिलिटी का मतलब आप समझते ही हैं, want satisfying power of a commodity. तो जितना गुड्स में ज़्यादा यूटिलिटी होता है लोग उस गुड्स को ज़्यादा ख़रीदते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझते हैं Business enables the people to satisfy their want more effectively and economically. It carried goods from one place, one place of surplus to the place of scarcity. It make goods available for the use in the future through storage. अब इसमें क्या बता रहा है कि, अ, प्लेस यूटिलिटी किस तरीके से गुड्स में होता है। जैसे जिस भी लोकेशन में वो गुड्स सरप्लस में हो, ठीक है, जैसे अब कश्मीर में आप देख लो, वहाँ पे एप्पल आपको सरप्लस में मिलता है, ठीक है। तो अब कश्मीर में तो एप्पल बिकता ही है, लेकिन वो एप्पल पूरे इंडिया में सेल होता है। तो जब पूरे इंडिया में सेल होता है तो कश्मीर में सरप्लस है, मगर बाकी जगह पे इसकी स्कार्सिटी है, मतलब कमी है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं प्लेस यूटिलिटी, मतलब वहाँ से ला के जहाँ पे स्कार्सिटी वाला जगह है वहाँ पे सेल करना, जहाँ पे कमी है उसकी, तो इसको हम लोग बोलते हैं प्लेस यूटिलिटी। और टाइम यूटिलिटी क्या होता है? टाइम यूटिलिटी का मतलब क्या होता है कि हमने ढेर सारा गुड्स अपने पास स्टोर करके रखा हुआ है, जब भी आपको ज़रूरत है मैंने आपको सेल कर दिया। तो ये एग्जांपल हो जाता है टाइम यूटिलिटी का। तो मतलब Business में आप ढेर सारी यूटिलिटीज़ क्रिएट करते हैं अपने कस्टमर के लिए, इसीलिए जो कस्टमर्स होते हैं वो आपसे गुड्स खरीदते हैं। नेक्स्ट आते हैं dealing in goods and services. Every business enterprise produce और buy for sell them to other. Goods may be consume, goods may be consumer goods और प्रोड्यूसर गुड। अब यहाँ पे हम लोग गुड्स और सर्विसेज के बारे में तो पढ़ेंगे पढ़ेंगे, लेकिन कुछ नया पढ़ेंगे, कंज्यूमर गुड्स और, अ, प्रोड्यूसर गुड्स क्या होता है। तो कंज्यूमर गुड्स देखिए नाम से ही आप याद कर सकते हैं, जिसको हम कंज्यूम करते हैं उसे हम कंज्यूमर गुड्स कहते हैं। मतलब जो गुड्स इंडिविजुअल कंज्यूमर के लिए होता है, अल्टीमेट कंज्यूमर, मतलब उसके अलावा कोई और नहीं कंज्यूम कर रहा है, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं कंज्यूमर गुड। जैसे ब्रेड हो गया, टी हो गया, शूज़ हो गया, ठीक है। मान लीजिए एक शॉपकीपर है, शॉपकीपर ने गुड्स खरीदा और उसको सेल कर दिया, ठीक है, तो उसने कंज्यूम नहीं किया, उसने ख़रीदा और सेल कर दिया, तो वो एज अ प्रोड्यूसर गुड हम बता सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर अल्टीमेट कंज्यूमर उसको ख़रीद रहा है, उसको यूज़ कर रहा है, तो उसको हम लोग कंज्यूमर गुड कहेंगे। तो कोई भी कंज्यूमर कोई भी गुड्स खरीदता है, जैसे ब्रेड हो गया, टी हो गया, शू हो गया, तो उसको हम लोग कंज्यूमर गुड कहेंगे। और प्रोड्यूसर गुड्स में क्या होता है? अब प्रोड्यूसर गुड्स में होते हैं raw materials are use to produce a consumer और a capital goods like raw material, machinery. आपने रॉ मटेरियल ख़रीदा, आपने मशीनरी ख़रीदा, अब आप यहाँ पे गुड्स बना के बेचते हो, ठीक है। तो इसको ध्यान से समझिएगा, कंज्यूमर गुड्स और प्रोड्यूसर गुड्स में डिफरेंट है। कंज्यूमर गुड्स में क्या होता है, कंज्यूमर डायरेक्टली कंज्यूम करता है, और प्रोड्यूसर गुड्स में क्या होता है, वो जो प्रोड्यूसर ख़रीदता है उसको इस पर्पज़ से ख़रीदता है कि वो उसको रीसेल करेगा, ठीक है। तो वो या फिर उसमें कुछ और उसमें वैल्यू ऐड करेगा, उसको और अच्छा बना के करेगा, ठीक है। तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रोड्यूसर गुड्स, ठीक है। अब सर्विसेज की बात करते हैं। Services like transportation, warehousing, banking, insurance etcetera may be considered as a intangible and invisible goods. तो वेयर हाउसिंग, बैंकिंग, इंश्योरेंस, मतलब आप बैंक में जाते हो, कोई भी पैसा जमा करते हो, निकालते हो, या फिर आपने बैंक में अपने पैसे का एफडी करा लिया, ठीक है, या फिर आपने किसी इंश्योरेंस कंपनी से इंश्योरेंस खरीद लिया, तो ये सारा कुछ हमारा सर्विस में आता है, ठीक है, क्योंकि ये सब इनटेंजिबल होता है, तो इसको हम लोग इन इनविजिबल और या फिर इनटेंजिबल गुड्स भी कहते हैं। क्लियर है? तो ये हो गया हमारा dealing in goods and services. तो कोई भी Business आप करोगे तो आप या तो गुड्स में डील करोगे या तो सर्विसेज में डील करोगे, इसके अलावा तीसरा कोई ऑप्शन होता ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं continuity in dealing. Dealing in the goods and the service become business only if undertaken on the regular basis. According to the Peterson and Plomin, a single isolated transaction of the purchase and sale will not constitute business. Recurring or the repeat transaction of the purchase and sale alone means a business. तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि कोई भी आ, आप एक ट्रांजैक्शन अगर करते हो तो आप उसको Business नहीं कर सकते। जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल दिया, आपने अपने स्मार्टफोन को किसी को सेल कर दिया तो वो आपका Business नहीं हुआ। लेकिन आप डेली आप किसी से स्मार्टफोन ख़रीद रहे हो, फिर उसको बेच रहे हो, उसमें प्रॉफिट कमा रहे हो, तो वो आपका Business हो गया। तो मतलब Business में उस एक्टिविटी की कंटिन्यूटी बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर एक्टिविटी की कंटिन्यूटी नहीं है तो उस Business को हम Business नहीं कह सकते, ठीक है। तो इसीलिए अगर कोई भी Business आप कर रहे हो तो वो एक्टिविटी कंटिन्यू होना चाहिए, तभी वो Business के लिस्ट में आएगा। नेक्स्ट आते हैं सेल्स, ट्रांसफ़र और exchange. All activities involves transfer of exchange of goods and services for the consideration. The consideration called price in usually expressed in the terms of money. Business deliver goods and services to those who need then them and are unable, are able or willing to pay for them. अब देखिए, कोई भी गुड्स होता है तो उसमें क्या होता है, सेल्स होगा, ट्रांसफ़र या फिर एक्सचेंज होगा, लेकिन जब तक उसमें कंसिडरेशन नहीं है तो उसको Business नहीं माना जाएगा। कंसिडरेशन का मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न, मतलब आपको उसके बदले में कुछ मिलना चाहिए, कुछ आपको पैसा मिलना चाहिए। आप अगर कोई सामान बेच रहे हो, अगर आपको पैसा नहीं मिल रहा है, आप फ्री में उसको दे दे रहे हो, आप डोनेट कर दे रहे हो, तो वो Business में नहीं आएगा। ठीक है, तो कुछ भी आपको उसमें रिटर्न में मिलना चाहिए, भले ही गुड्स के बदले में आपको गुड्स मिल जाए, लेकिन बेसिकली प्राइस ही होना चाहिए, क्योंकि आप प्रॉफिट के लिए Business करते हो। ठीक है, तो आपको पैसा ही मिलना चाहिए, मनी ही मिलना चाहिए रिटर्न में। ठीक है, तो अभी उसको हम गुड्स कहेंगे। अगर आप केवल ऐसे ही पे कर, ऐसे ही किसी को गुड्स दे दे रहे हो, आप पैसे उनसे नहीं ले रहे हो, तो वो गुड्स के, वो Business के कैटेगरी में नहीं आएगा। ठीक है, कंसिडरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब समथिंग इन रिटर्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको उसके बदले में कुछ मिलना चाहिए, तभी वो Business के कैटेगरी में गिना जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं profit motive. The main aim of the business is to earn profit. Profit are the essentials of the uni of the survival as well as growth of the business. Profit must however be earned through the legal and the fair means. Business should not exploit the society to make profit. अब प्रॉफिट मोटिव की यहाँ बात हो रही है तो यहाँ पे पहले बता रहा है कि Business का प्राइमरी एम ही होना चाहिए प्रॉफिट कमाना, और साथ ही साथ इसमें ये भी क्लियर कर रहा है कि जो भी आप प्रॉफिट कमाओगे लीगल और फेयर तरीके से कमाओगे, मतलब इनलीगल तरीके से कोई काम करके प्रॉफिट कमा रहे हो तो उसको Business नहीं कहा जाएगा। ठीक है, तो लीगल तरीके से, फेयर तरीके से अगर आप पैसा कमा रहे हो तभी उसको Business कहा जाएगा। और साथ ही साथ इसमें एक चीज़ और बोला गया है कि आप Business कर रहे हो और तो आपको ये ध्यान में रखना होता है कि आपको सोसाइटी को एक्सप्लॉइट नहीं करना है, मतलब सोसाइटी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाना है, तभी आप Business, तभी आपकी एक्टिविटी को Business कहा जाएगा। नेक्स्ट आते हैं element of risk. Business is the reward for assuming risk. Risk implies the uncertainty of the profit of the profitability of the loss. Risk is the part of the parcel of the business. Uh, business enterprise function in the uncertain and uncomfortable environment. Change in the customer taste and fashion, demand, competition, government policies, etc. तो एलिमेंट ऑफ रिस्क का मतलब क्या हुआ कि Business उसी को कहते हैं जिस Business में रिस्क हो, मतलब जिस Business में रिस्क नहीं वो Business Business नहीं होता, क्योंकि Business के साथ ही रिस्क आता है। ठीक है, जब तक आपके पास अनसर्टेनिटी नहीं है प्रॉफिट का कि हाँ प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा, या फिर पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस तो नहीं है, जब तक ये सब चीज़ें नहीं रहेंगी, रिस्क नहीं रहेगा, तब तक उसको हम Business कह ही नहीं सकते। Business और रिस्क दोनों साथ साथ आते हैं। क्यों? क्योंकि Business जब आप करते हो तो आपके पास बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं कि आपके जो आपका टेस्ट है वो कस्टमर के टेस्ट से मैच करेगा कि नहीं मैच करेगा, जैसा गुड्स आप खरीद के ला रहे हो कस्टमर आपका कंज्यूमर उस गुड्स को खरीदेगा कि नहीं खरीदेगा, जो मार्केट में फैशन चल रहा है आप उसको लेके अपडेट हो कि नहीं हो। ठीक है, तो हमेशा आप देखोगे Business में कुछ ना कुछ रिस्क रहता है, कंपटीशन रहता है और गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को आपको फॉलो करने पड़ते हैं। तो इसीलिए Business और रिस्क दोनों साथ साथ चलते हैं। जिस Business में रिस्क नहीं वो Business Business ही नहीं होता। क्लियर है? तो थोड़ा मोड़ा रिस्क आप देखोगे जितने भी Business होते हैं सब में होता है। ऐसे तो हायर रिस्क ही होता है, लेकिन अगर आप कुछ ऐसे Business होते हैं जहाँ पर रिस्क का परसेंटेज बहुत कम होता है, लेकिन रिस्क होता ज़रूर है, ठीक है, भले ही परसेंटेज कम हो। अब आते हैं economic activity. Business is the primary and economic activity and it involves the production and distribution of goods and services for earning profit. However, business is also the social uh, institutional because it uh, help to improve the living standard of the people through effective utilization of scarce resources of the society. अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि जो Business होता है वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है। इकोनॉमिक एक्टिविटी आप समझते ही हैं, एक ऐसा एक्टिविटी जिसमें आप पैसा कमाते हो। तो उसमें हम लोग Business में भी हम लोग गुड्स या फिर सर्विस डिस्ट्रीब्यूट करते हैं जिसके बदले में हमको पैसे मिलते हैं। अब यहाँ पे क्या बता रहा है, Business एक सोशल इंस्टीट्यूशंस होता है क्योंकि यहाँ पे हम पैसा तो कमाते हैं लेकिन लोगों सोसाइटी में लोगों की हेल्प भी करते हैं। ठीक है, जैसे आपने एक कहीं पे गांव में जनरल स्टोर की शॉप खोल ली तो आप पैसा तो कमा रहे हो लेकिन आपने कहीं ना कहीं उस पर्टिकुलर विलेज में आपने लोगों की हेल्प की है क्योंकि आपने जनरल स्टोर की शॉप लगा दी वहाँ पे। तो उससे फ़ायदा क्या हो रहा है, आपको तो पैसे मिल रहे हैं लेकिन जो भी विलेज के विलेज में जो लोग लोग रह रहे हैं उनको ये फ़ायदा हो रहा है कि उनको अच्छी क्वालिटी के गुड्स उनको कहीं दूर जाके नहीं लेना पड़ रहा है, उनको उनके घर के पास ही मिल जा रहा है। तो इसी तरीके से जो Business होता है वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग लोगों का इम्प्रूव करता है। क्लियर है? तो इसमें आप इस पॉइंट को मत भूलिएगा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इम्प्रूव करता है और साथ ही साथ जो स्कार्स रिसोर्स है उसको बेटर उसका यूज़ करता है, सोसाइटी तक पहुंचाता है। अब आते हैं art as well as science. Business को आर्ट और साइंस दोनों कहा गया है, क्यों कहा गया है देखते हैं। Business is an art because it required personal skill and experience. तो Business एक आर्ट होता है, ठीक है। आप देखोगे दो शॉप होती हैं, सेम प्रोडक्ट बेचती हैं, लेकिन एक शॉप में बहुत कस्टमर होते हैं, एक शॉप में बहुत कम कस्टमर होते हैं। तो जिसमें बहुत ज़्यादा कस्टमर होते हैं उसके पास एक आर्ट होती है, उसको पता होता है कस्टमर को क्या चाहिए, उनसे बात करने का तरीका, ठीक है। वो अपना एक रिलेशन बना के चलता है अपने कंज्यूमर के साथ। तो उसकी दुकान पे आप देखोगे हमेशा भीड़ रहेगी, भले वो छोटी दुकान ही क्यों ना हो। लेकिन एक बड़ी दुकान है जो अच्छे से कंज्यूमर से बात नहीं करता, कंज्यूमर के अकॉर्डिंग गुड्स नहीं रखता, तो उसके दुकान पे आप देखोगे कोई कस्टमर नहीं रहेंगे। इसीलिए Business को आर्ट कहा गया है कि ये वही Business वही चला सकता है जिसको उसको चलाने का आर्ट आता हो, जिसको उसको चलाने की कला आती हो, वही Business को चला सकता है। अब आते हैं it is also a science because it's based on the certain principle and law. तो Business में कुछ प्रिंसिपल्स और लॉज होते हैं जो भी आप फ्यूचर में पढ़ोगे तो उस पर भी Business बेस्ड होता है। तो इसीलिए हम लोग Business को साइंस और लॉ, साइंस और आर्ट दोनों कहते हैं। The above mentioned characteristics are the common to all the business enterprise in respective of their nature, size, form and ownership. तो अभी तक हम लोगों ने जितने भी करेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात किया, ये सारे करेक्टरिस्टिक्स सारे ही Business में कॉमन दिखेंगे, बस उनका अलग-अलग, अ, Business का साइज होगा, नेचर होगा और फॉर्म होगा। Thank you students.